आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है आप डेटा एंट्री ऑपरेटर यानी बावू बनना चाहते हैं या अकाउंटेंट आप टेली का अधूरा ग्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप accountant या विद्वान बनआ चाहते हैं, तो हमारा आपसे निवेदन है इस Video Series की सभी Videos को एक-एक करके क्रमानुसार ही देखें Videos को क्रमानुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी website द्वारा और दूसरा हमारे YouTube channel की playlist द्वारा टेली की इस वीडियो सिरीज के आज की अध्याय में आप जानेंगे ट्रेडिंग एन प्रॉफिट एन लौस अकाउंट क्या होता है तिथा ट्रायल बैलन्स शीट के आधार पर उसे कैसे बनाया जाता है इससे पहले वाली वीडियो में आपने देखा कि ट्रायल बैलन्स क्या है इसके आवशक्ता क्यों होती है और लेजर से ट्रायल बैलन्स शीट कैसे बनाई जाती है जब हम किसी प्रोफेशन या बिजनस में होते हैं तो उसका उद्देश्य होता है मुनाफ़ा यानी प्रॉफिट कमाना और इसी उद्देश्य से हिसाब किताब भी रखा जाता है हिसाब किताब रखने से ही हमें पता चलता है कि व्यापार या व्यावसाई में प्रॉफिट हो रहा है या लॉस आपको याद होगा कि हमने ट्रायल बैलेंशीट में सभी अकाउंट्स को उनकी प्रकृति के हिसाब से लियाबिलिटी असेट्स, इंकम और एक्सपेंसेज में बाटा था वर्ष समापती पर व्यावसाई में प्रॉफिट हुआ या लॉस ये निकालने के लिए हमें ट्रायल बैलेंस में हमारे जितनी भी इंकम और एक्सपेंसेज से संबंधित अकाउंट्स हैं उनके बलेंसेज, ट्रेडिंग और प्रॉफिट और लॉस अकाउंट में ट्रांसफर करना होते हैं अब ये समझ लेते हैं कि ट्रेडिंग और प्रॉफिट और लॉस अकाउंट क्या है ये भी अन्य अकाउंट्स की तरह ही एक प्रकार का अकाउंट है सुविधा की दृष्टी से हम इसे दो भागों में बाढ़ सकते हैं पहला ट्रेडिंग अकाउंट और दूसरा प्रॉफिट और लॉस अकाउंट आई आप देखते हैं कि ये दोनों खाते क्या हैं और इन दोनों खातों में से किस खाते में इंकम और एक्सपेंसे से संबंधित कौन से अकाउंट्स ट्रांसफर किये जाते हैं और उसे हमें क्या पता चलता है व्यापार खाता वो खाता है जो व्यापार के सकल लाब यानि gross profit और सकल हानी यानि gross loss मालुम करने के लिए बनाया जाता है इस खाते में व्यापार में हुई खरीद, विक्री, प्रारंभिक स्टॉक, अन्तिम स्टॉक और सभी प्रत्यक्ष व्य यानि direct expenses शामिल किये जाते हैं उप्रोक्त परिभाशा में उप्योग किये गए शब्दों में से हम आपको खरीद, विक्री और direct expenses के बारे में पहले ही बता चुके हैं अब प्रारंभिक स्टॉक तथा अन्तिम स्टॉक को समझ लेते हैं किसी भी व्यवसाय में वर्तमान में हमारे पास किसी भी मात्रा में जो माल उपलब्ध है वो स्टॉक कहलाता है वर्ष के अन्त में जो माल बिना विकार रह जाता है वो उस वर्ष का closing स्टॉक कहलाता है और अगले साल के लिए वही माल opening स्टॉक कहलाता है जैसे 31 मार्च 2020 को वर्ष समापती पर हमारे पास 10 टीवी थे जिनका मुल्ख 1 लाख रुपए है तो ये क्लोजिंग स्टॉक कहलाएगा और अगला वर्ष जो 1 अप्रेल 2020 से प्रारंभ हुआ उसके लिए यही माल ओपनिंग स्टॉक कहलाएगा आई अब हम व्यापर खाता बना लेते हैं इसमें सबसे पहले डेबिट साइड में ओपनिंग स्टॉक लिखते हैं चुकि हमारा कोई ओपनिंग स्टॉक नहीं है इसलिए हम ओपनिंग स्टॉक के आगे 0 लिख रहे हैं अब एक-एक करके ट्रेडिंग अकाउंट से संबंदे जितने भी खाते जासे कि खरीद, विक्री और सभी प्रत्यक्ष वैके खातों के जो भी बैलन्स हैं वो यहाँ पर लिख देंगे एक महतुपून बात का ध्यान रखें ट्राइल बैलन्स में जो बैलन्स डेबिट में है उसे ट्रेडिंग अकाउंट में भी डेबिट साइड में लिखेंगे तथा जो बैलन्स क्रेडिट में है उसे क्रेडिट साइड में लिखेंगे साथ ही हम जो बैलेंस ट्रायल बैलेंस से ट्रेडिंग अकाउंट में ले आएंगे उनकी पहचान के लिए ट्रायल बैलेंस में उसे लाल रंग कर देंगे ओपनिंग स्टॉक के बाद डेविट साइड में ही पर्चेस अकाउंट का बैलेंस लिख लेते हैं इसके बाद हमारा Direct Expenses का एक ही खाता है Freight Account का, हम उसका Balance भी लिख देंगे चलिए अब Trading Account में Right Side में हमारे Sells Account का Balance लिख देते हैं और इसके बाद हमारा जो भी Closing Stock होगा, वो लिखना होगा हमारा कोई Closing Stock नहीं है, इसलिए यहां हम Zero लिख रहे हैं अब इन दोनों पक्षों का Total लगा लेंगे ध्यान रखें, यदि Credit Side का Total, Debit Side के Total से अधिक होता है तो इनका अंतर यानि Difference हमारा Gross Profit कहलाता है और यदि Debit Side का Total Credit Side के Total से अधिक होता है तो इनका अंतर हमारा Gross Loss कहलाता है यहां देखिए, Credit Side का Total, Debit Side के Total से अधिक है मतलब यहां पर हमें Gross Profit हुआ है अब हम Gross Profit निकाल लेते हैं Credit Side का Total है 1,00,00 रुपे Debit Side का Total है 81,100 रुपे तो यहां पर हमको Gross Profit हुआ 18,900 रुपे अकाउंटिंग के प्रिंसिपल के अनुसार दोनों पक्षों यानि Debit का Total और Credit का Total बराबर आना चाहिए तो यह अमाउंट हम Debit Side में लिख करके दोनों पक्षों को पराबर कर लेते हैं अब हम Gross Loss को समझने के लिए एक उधारन देख लेते हैं देखे इस उधारन में Debit Side का Total Credit Side के Total से अधिक है मतलब हमें Gross Loss हुआ है हम Gross Loss निकाल कर देख लेते हैं Debit Side का Total है 1,20,000 रुपे और Credit Side का Total है 1,00,000 रुपे तो यहां पर Gross Loss हुआ 20,000 रुपे का हमने आपको समझाने के लिए यह जो उधारन बताया था इसे हम हटा देते हैं यह जो Gross Profit या Gross Loss हमें Trading Account से प्राप्त होता है आगे उसे Profit and Loss Account में ले जाना होता है एक महतुपुन बाद ध्यान रखें जब भे हम किसी खाते का Balance आगे ले जाते हैं तो उसे Opposite Side में लिखते हैं जैसे कि हमने Trading Account में जो Debit Side में Cross Profit निकाला है उसे Profit and Loss Account में ले जाएंगे तो Credit Side में लिखेंगे चलिए अब हम Profit and Loss Account पर काम कर लेते हैं पर उससे पहले हमें इसकी परिभाशा समझनी होगी व्यापार खाता बनाने के बाद लाभानी खाता बनाया जाता है और इससे व्यापार के शुद्धलाग यानि Net Profit या शुद्धानी यानि Net Loss को निकाला जाता है इसमें हम व्यापार खाते में जो भी Account ले चुके हैं उनको छोड़ कर Income और Expenses के शेश सभी खाते लेते हैं यानि Indirect Income और Indirect Expenses के सभी खाते इसमें लिये जाते हैं और इससे प्राप्त शुद्धलाग या शुद्धानी पूंजी खाते में ट्रांसफर कर दी जाती है यहाँ से हम अपना Profit and Loss Account बना रहे हैं सबसे पहले यदि हमें व्यापार खाते से Gross Profit हुआ है तो उसे Right Side में लिखना होता है जो कि हम लिख चुके हैं यदि हमें Gross Loss Profit हुआ है तो उसे हम Left Side लिखते हैं इसके बाद Right Side में हमारी जितनी भी Indirect Income है वो लिख देंगे और Left Side में जितनी भी हमारे Indirect Expenses है वो लिख देंगे दोनों साइट का टूटल लगाएंगे देखे हमारा Credit Side का टूटल डेबिट साइट के टूटल से अधिक है तो इसका तात पर यह है कि हमें Net Profit प्राप्थ हुआ है यहां दोनों पक्षों का अंतर जो कि हमारा Net Profit है वो लिख देंगे ऐसा करते ही देखिए दोनों पक्ष भी समान हो गए है यहां तो हमें Net Profit हुआ है लेकिन यदि Net Loss हुआ होता तो उसे किस प्रकार लिखते आईए एक उधारन की साहता से समझ लेते हैं यह देखिए इस उधारन में डेबिट साइट का टोटल क्रेडिट साइट के टोटल से अधिक है बतलब हमें Net Loss हुआ है हमने आपको समझाने के लिए यह जो उधारन बताया था इसे हटा देते हैं यह जो Net Profit या Net Loss हमें Profit & Loss अकास्पञांट से प्राप्त होता है उसे PayPal अकाउंट में ट्रांसफर करना होता है चलिए यह कि अब Nets Profit अकाउंट से जो Net Profit प्राप्त होँआ है उससे Capital अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं जैसा कि हमने आपको trading account की अंत में बताया था कि जब हम किसी खाते के balance को आगे ले जाते हैं तो उसकी entry opposite side में करते हैं तो net profit की हमारी entry capital account में credit side में होगी देखिए profit होने से हमारे capital account का balance बढ़ गया है इस तरह अभी हमने जो काम किया उसका साराँच यह है कि हमने trial balance से income और expenses के सभी खातों को trading and profit and loss account में transfer कर दिया यानि ये खाते अब समाप्त हो गए हैं और trading and profit and loss account से हमने जो profit प्राप्त हुआ उसे हमने capital account में transfer कर दिया और ऐसा करते ही हमारा profit and loss account का काम भी समाप्त हो गया अब हम एक काम और करेंगे trial balance से जिन खातों का balance हम trading and profit and loss account में ले जा चुके हैं और जिने हमने पहचानने के लिए लालरंग भी किया हुआ है उन सभी खातों को हम trial balance से हटा देंगे देखें यहां आप सिर्फ assets और liabilities के खाते ही दिखाई पड़ रहे हैं पर यहां एक समस्या भी आ रही है नीचे दोनों पक्षों का जो total है उसमें difference आ रहा है जबकि accounting के principles के हिसाब से यह दोनों पक्ष बराबर होने चाहिए इसका करण यह है कि यहां जो capital account का balance लिखा है वो पुराना है हम इसे हटा कर capital account का current balance यहां पर लिख देते हैं देखिए ऐसा करते ही दोनों पक्ष बराबर हो गए हैं इस वीडियो में आपने देखा कि किस तरह हमने trial balance के आधार पर अपना trading and profit and loss account बनाया और अपने website में होने वाले लाभ या हानी की जानकारी प्राप्त की और यही हमारे हिसाब किताब रखने का मुख्य उद्देश भी था जो कि यहां पर पूरा हो रहा है तैली में हमें trading and profit and loss account नहीं बनाना होता है वो हमें एक preview देता है जिसके आधार पर हमें कुछ transfer entries करना होती है ध्यान रखने की बात यह है कि तैली में इसका नाम सिर्फ profit and loss account है हमारी अगली वीडियो में आप balance sheet के बारे में जा रहेंगे और उसी के साथ हमारी accounting संबंधित जरूरी जानकारी पूरी हो जाएगी